मोदी की बैठक में डर से कांपे विपक्षी सांसद। ममता के खेल से हिल गए राहुल गांधी। बीजेपी का बड़ा धमाका, विपक्ष ने टेके घुटने।
नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। पीएम मोदी ने विपक्षी सांसदों के साथ एक धमाकेदार बैठक की और विपक्ष की ऐसी लंका लगाई है कि बड़े-बड़े नेता तौबा तौबा कर रहे हैं। इस बड़ी बैठक में उपराष्ट्रपति के अपमान पर पीएम मोदी के सामने घुटनों में गिर गए हैं। लेकिन इस बीच पीएम मोदी ने दो एक्शन लिए, उसने सबको चौंका दिया। क्या कुछ हुआ बैठक में बताएंगे आगे, लेकिन उससे पहले बता दें कि कैसे विपक्ष ने खुद अपना 2024 का गेम बिगाड़ दिया है, अपना खेल बिगाड़ दिया है, तबाही आ गई है। बताते हैं, दरअसल एक गलती से पूरा विपक्ष तबाह हो गया। ना राहुल गांधी की इज्जत बची है, ना Mamata banerjee का रौब। अब तो हालात ये हो गए हैं कि एक एक कर नेता गठबंधन से भाग रहे हैं। उपराष्ट्रपति की मिमिक्री का मुद्दा विपक्षी गठबंधन इंडिया को ले डूबा है। अपने ही हाथों विपक्ष ने अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली है। दरअसल संसद की सुरक्षा में सेंध का मुद्दा विपक्ष के लिए बड़ा मौका था। पूरे सत्र के लिए सांसदों के थोक में निलंबन के मुद्दे पर विपक्ष के पास मौका था। मौका था इन मुद्दों से जनता की सहानुभूति पाने का, लेकिन विपक्ष में भरे मूर्खों ने अपने हाथों से सब तबाह कर दिया। एक गलती और विपक्ष के हाथ से सारे मौके फिसल गए। बीजेपी आक्रामक होकर फ्रंट फुट पर आ गई। निलंबन के खिलाफ संसद परिसर में विपक्षी सांसद प्रदर्शन कर रहे थे। इसी बीच टीएमसी सांसद Kalyan Banerjee का दिमाग घूम गया और उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar की मिमिक्री कर सारे खेल पर पानी फेर दिया। इस तरह बदतमीजी की गई कि देखने वाले भी हैरान थे, क्योंकि विपक्ष के वरिष्ठ नेता संवैधानिक पद की गरिमा को गिरा रहे थे। हैरानी की बात तो यह है कि राहुल गांधी सामने खड़े होकर उनका वीडियो बना रहे थे। तमाम विपक्षी सांसद मिमिक्री का लुत्फ उठाते दिख रहे थे। फिर क्या था, बीजेपी ने मुद्दे को ऐसे लपका कि अब विपक्ष डैमेज कंट्रोल मोड में है। Kalyan Banerjee सफाई देते फिर रहे हैं। Mamata banerjee अपने सांसद के बजाय राहुल गांधी पर ठिकरा फोड़ती दिख रही हैं। Mallikarjun Kharge पूरे मामले में जाति को ना लाने की दुहाई दे रहे हैं। आइए सिलसिलेवार ढंग से समझाते हैं कि आखिर कैसे इस मुद्दे ने इतना तूल पकड़ा कि विपक्ष के लिए आत्मघाती घोल साबित हो गया है। दरअसल सांसदों ने निलंबन के बाद संसद परिसर में हंगामा काटा और फिर बाहर धरने पर बैठ गए। कुछ नहीं मिला तो खिसियाते हुए मिमिक्री शुरू कर दी। ये मिमिक्री ही पूरे विपक्ष को ले डूबी। देश भर में इनके खिलाफ प्रदर्शन शुरू हो गए। इसी के साथ विपक्ष ने फंसने पर सरकार पर तानाशाही के आरोप लगाए।
लेकिन अब कहीं ना कहीं देर तो हो ही चुकी है, क्योंकि बीजेपी आक्रामक तेवरों के साथ फ्रंट फुट पर आ गई है। मिमिक्री को उपराष्ट्रपति के अपमान से जोड़ दिया, यहां तक कि जाट और ओबीसी के अपमान का मुद्दा बना दिया, सड़क पर उतरने का ऐलान कर दिया। जंतर मंतर पर उपराष्ट्रपति के समर्थन में प्रदर्शन भी हुआ। संसद से सड़क तो विपक्ष के खिलाफ बवाल मचा हुआ है। मामले को तूल पकड़ता देख Kalyan Banerjee अब सफाई दे रहे हैं कि मिमिक्री तो एक कला है, उनकी मंशा अपमान करने की हरगिज नहीं थी। अगर Kalyan Banerjee किसी पद की गरिमा नहीं जानते और मजाक में किसी का भी अपमान कर सकते हैं तो शायद उन्हें कॉमेडी क्लब में शामिल हो जाना चाहिए, क्योंकि एक नेता को इस तरह की हरकतें शोभा बिल्कुल भी नहीं देती। अब विपक्ष कितना भी थूक कर चाटने का काम करे, लेकिन उसे अंदाजा ही नहीं है कि सेल्फ गोल हो चुका है, क्योंकि खुद इस मामले से उपराष्ट्रपति आहत हैं। उन्होंने पूरे मामले पर राज्यसभा में अपनी पीड़ा का इजहार किया, लेकिन ये तो महज शुरुआत थी। इसके साथ मामला इतना तूल पकड़ लिया कि अब विपक्ष से संभाले नहीं संभल रहा। संसद की कार्यवाही शुरू होने से पहले उपराष्ट्रपति ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर डाला और बताया, पीएम मोदी ने मिमिक्री वाले मुद्दे को लेकर उनसे फोन पर बात की है। पीएम ने अपनी आप बीती सुनाते हुए विपक्षी सांसदों के व्यवहार पर दुख जताया, कहा कि वो तो इस तरह की बेइज्जती पिछले 20 साल से सह रहे हैं। थोड़ी ही देर में खबर आई कि Lok Sabha Speaker ओम बिरला ने उपराष्ट्रपति से मुलाकात की है। तब तक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की तरफ से भी सोशल मीडिया पर पोस्ट आ गया। उन्होंने संसद भवन में उपराष्ट्रपति के अपमान पर निराशा जताई। बीजेपी के राज्यसभा सांसदों ने उपराष्ट्रपति के सम्मान में सदन में पूरे एक घंटे तक खड़े रहने का ऐलान कर दिया। मामला पूरा तूल पकड़ चुका था और रही सही कसर उपराष्ट्रपति धनखड़ ने सदन का संचालन करते वक्त पूरी कर दी। दो टुक कह दिया कि संवैधानिक पद की गरिमा का अपमान हरगिज नहीं सहेंगे, चाहे जितनी आहुति देनी पड़े। इसके बाद उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने राज्यसभा में Congress के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह को अपना दुख सुनाते हुए सबसे बड़े विपक्षी दल की क्लास ही लगा दी। प्रश्नकाल शुरू होने से पहले उपराष्ट्रपति ने दिग्विजय सिंह से कहा, आप कहते हो कि 138 साल पुरानी पार्टी हो, क्या हुआ है आपको सब पता है। आपकी चुप्पी मेरे कानों में गूंज रही है, खड़गे की चुप्पी मेरे कानों में गूंज रही है। Congress के अध्यक्ष हैं, सबको पता है क्या कुछ हो रहा है। आपको अंदाजा होना चाहिए कि यदि कोई व्यक्ति वीडियोग्राफी करके आनंद लेता है, एम्पलीफाई करता है, ये संस्कार हैं क्या अपने? ये संस्कार हैं क्या? यहाँ तक स्तर आ गया है क्या? धनखड़ इतने पर ही नहीं रुके, ये तक हुंकार भर दी कि उपराष्ट्रपति का जाट समाज का, किसान समाज का अपमान हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। सम्मान की रक्षा में वो हवन में पूरी आहुति दे दे। सदन की इस पद की गरिमा को सुरक्षित रखना मेरा काम है। राष्ट्रपति के ये तेवर विपक्ष को सकते में डाल सकते थे। मामला सिर्फ उपराष्ट्रपति के अपमान तक सीमित नहीं रहा। बीजेपी खुद धनखड़ ने इसे जाट गौरव से भी जोड़ दिया, जाट और किसान समाज का अपमान करार दिया, ओबीसी के अपमान से जोड़ दिया। विपक्ष की एक गलती ने प्लेट में सजाकर बीजेपी के हाथ में बड़ा मौका थमा दिया है। अब वो एक तीर से कई निशाने साधती दिख रही है। लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी इस मुद्दे के सहारे जाट और ओबीसी वर्ग को साधने की कोशिश कर रही है। किसान आंदोलन और महिला पहलवानों के यौन शोषण से जुड़े मसले पर भी जाट अस्मिता कार्ड खेलने की कोशिश हुई थी, तब उसकी आज बीजेपी पर पड़ रही थी। हालांकि किसान आंदोलन से बीजेपी को कुछ खास नुकसान नहीं हुआ। पिछले साल यूपी चुनाव के नतीजों के साथ ही ये बात साफ हो गई थी। लेकिन महिला पहलवानों के मुद्दे पर बीजेपी को हरियाणा और कुछ हद तक पश्चिमी यूपी में नुकसान का खतरा तो है ही। अब मिमिक्री विवाद ने उस नुकसान की आशंका को बहुत हद तक कम कर दिया है। उपराष्ट्रपति के अपमान को जाटों के अपमान से जोड़कर बीजेपी अब पूरे समुदाय को साधने की कोशिश कर रही है। हरियाणा, पश्चिम यूपी और राजस्थान में जाट वोट कई सीटों पर जीत हार तय करने का मादा रखते हैं। हरियाणा में तो करीब 25% वोटर जाट समुदाय से आते हैं। राजस्थान में भी इनकी तादाद 15% के करीब है। यूपी में वैसे तो जाट महज 2% हैं, लेकिन वो मुख्य तौर पर पश्चिमी यूपी में है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की 25 विधानसभा सीटों पर तो उनकी तादाद 30 से 35% तक है। बिहार में जातिगत जनगणना के बाद विपक्ष देश भर में कास्ट सेंसस की मांग कर रहा है। इसके जरिए उनकी राजनीति बीजेपी की जीत में अहम किरदार निभाने वाले ओबीसी वोट बैंक में सेंध लगाने की है। Congress ने तो हालिया विधानसभा चुनाव में जातिगत जनगणना को एक बड़ा मुद्दा भी बनाया था। ये बात जाहिर है कि उससे इसका कोई फायदा नहीं मिला। अब मिमिक्री विवाद को ओबीसी के अपमान से जोड़कर बीजेपी ने ओबीसी कार्ड भी खेल दिया है। इससे इंडिया गठबंधन के तमाम घटक दलों को नुकसान उठाना पड़ सकता है। खासकर सियासी लिहाज से सबसे बड़े सूबे यूपी में समाजवादी पार्टी की मुश्किलें बढ़ जाएंगी, जहां लोकसभा की 80 सीटें हैं। 80 सीटें हराओ लोकतंत्र बचाओ का नारा दे रही और पिछड़े दलित अल्पसंख्यक फॉर्मूले पर चल रही सपा के लिए 2024 में मुश्किल पेश आ सकती है। विपक्ष को अंदाजा तक नहीं था कि मिमिक्री विवाद इतना तूल पकड़ सकता है। अब जब मामला काफी तूल पकड़ चुका है और बीजेपी से भुनाने में जुट चुकी है, तब विपक्ष डैमेज कंट्रोल मोड में आ गया है। टीएमसी सांसद Kalyan Banerjee अब सफाई दे रहे हैं कि उनकी मंशा उपराष्ट्रपति के अपमान की थी ही नहीं, मिमिक्री तो एक आर्ट है। Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge भी बार-बार जोर देकर कह रहे हैं कि उपराष्ट्रपति का मामले को जाति से जोड़ना गलत है।
संसद तक जातिवाद आ गया है। हालांकि डैमेज कंट्रोल में जुटी विपक्ष एकजुट नहीं दिख रहा। टीएमसी चीफ Mamata banerjee तो अपने सांसद Kalyan Banerjee के बजाय विवाद का सारा ठिकरा rahul gandhi पर फोड़ने की कोशिश कर रही है, जिससे विपक्ष की धज्जियां उड़ा चुकी है। हालातों से तो लग रहा है कि 2024 से पहले ही मोदी के खिलाफ खड़ा हुआ विपक्ष खुद ब खुद हार गया है। बड़े-बड़े नेताओं के सपने चकनाचूर हो गए हैं। rahul gandhi तो अपनी हरकत से कहीं के नहीं बचे। अब विपक्ष कितना भी इस मुद्दे पर पर्दा डालने की कोशिश करे, लेकिन जो हरकत वरिष्ठ नेता की तरफ से हुई है उससे जनता भी सड़कों पर है। कुल मिलाकर विपक्ष की मिट्टी पलीत हो चुकी है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।